आज हम बना रहे हैं dahi phulki. Hello, welcome to my channel Dessert Lifestyle. Please subscribe my channel and turn on the notifications. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। फुल्की बनाने के लिए बेसन लिया है हमने 200 ग्राम। जीरा डालेंगे आधा चम्मच, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच, गेहूं का आटा डालेंगे 50 ग्राम, चुटकी भर बेकिंग सोडा डालेंगे। पानी डालकर गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। बेसन को पाँच मिनट एक ही तरफ से फेंटेंगे। बेसन को फेंट लिया है, पाँच मिनट इसे ढककर रख देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब फुल्की तैयार करते हैं। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। कढ़ाई में तेल इतना डालेंगे कि पकौड़े डूबे ना। तेल कम डालने से पकौड़ी डबल फूलेगी। पकौड़ियों को कढ़ाई में डाल दिया है। इन्हें मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट सेकेंगे। दो से तीन मिनट बाद पलट देंगे। आप देख सकते हैं पकौड़ी कितनी फूल कर तैयार हुई है। उलटते पलटते पकौड़ियों को सेक लेंगे। पकौड़ी सिक कर तैयार है। पकौड़ियों को कढ़ाई में से निकाल लेंगे और इन्हें थोड़ा ठंडा होने देंगे। फुल्की ठंडी हो चुकी है। अब फुल्कियों को दही में डालेंगे। तो फुल्कियों के लिए दही लिया है हमने 500 ग्राम। एक गिलास पानी डालेंगे और दही को फेंटेंगे। दही को फेंट लिया है। नमक डालेंगे आधा चम्मच, जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, फुल्की डाल देंगे। कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे छोटा आधा चम्मच, भुना हुआ जीरा और हींग डालेंगे आधा चम्मच।
हरा धनिया से गार्निश करेंगे। 10 मिनट ढककर फ्रिज में रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, दही फुल्की बनकर तैयार है। Thank you so much for watching my video. अगर आपको मेरी दही फुल्की की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।